Hello and welcome back to my channel Freaking Commerce, मैं हूँ शिरम सानी and आज हम लोग अपने chapter shares का question करेंगे 36 वाला थोड़ा सा अटपटा सा थोड़ा सा different question है लगता long question है है short 2 entry, 3 entry में कानी खतम हो जाती है लेकिन मैंने इस question बच्चों को दददस entry करते भी देखा है सो चलो देखते है question है कैसा बच शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चानल को सब्स्राइब नहीं का रखा है तो चानल को सब्स्राइब करेंगा साथ में बल एकन के ज़रूर प्रेस करेंगा ताकि notification सबसे पहले पॉस सके नई वीडियो उसके सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं देखो बटा question number 36 थोड़ा सा अटपटा सा question है थोड़ा सा अजीब सा question है 36 question है किसकी उपर पहले question read करते है question देखते हैं कि है क्या Mr. A who holds 200 shares of 100 each paid only 25 rupees per share as application money तो उनने बता दिया Mr. A ने 25 रुपे का application दिया B ने 300 hold share करता है 100 रुपी इच का 25 application और 30 allotment का दिया C 400 share hold करता है 25 application 30 रुपे allotment के और 20 रुपे first call के They fail to pay their errors and the final calls तो इन्होंने errors नहीं दी है Final call किसी ने भी नहीं दी है और shares को 4 feet कर लिया गया देखो पहली चीज़ क्या है मैंने बहुत सारे बच्चों को ये वाले question में बहुत सारी entries pass करते देखा है बच्चा application से चालो जाता है application allotment first call second call नहीं करनी है क्योंकि मेरे को ये नहीं पता है कि total shares कितने इश्यू होए है समझ रहे हो क्योंकि हम लोग क्या करते है total shares issue होते है उसमें से areas को हटा देते है भाई हाँ पर तो question की starting से ये पता चलना है कि A के कितने इसे B के किते थे C के किते थे और उसमें क्या क्या नहीं दे रहे है तो ये कहानी सिर्फ areas की है इस question में आपको कुछ नहीं करना सिर्फ four feature करना है four feature का ratio and capitalism तीन entries pass होनी है बच्चे इसमें बारा बारा पंदबंद entries पास करते है वो नहीं करनी है आपको तो question को read करना बहुत जरूरी है उपर से इसमें application allotment first call money second call money as such बताया नहीं है जैसे से बोलते जा रहे हैं उसके basis हमें पदा चलते जा रहे हैं कि application कितना allotment कितना है first call कितना है second call कितना है so देखो हमारे पास Mr. A ने 200 shares है और इनोंने क्या 100 each का share और सिर्फ 25 रूपीज पे करें ठीक है तो पहले तो हम यह देख लेते हैं application allotment है कितना तो 100 रूपे का share है मैं question पढ़ने से मेरे को पता चला है कि application allotment first call तक question जा रहा है allotment first call second call क्योंकि Mr. A का बता रख़ए कि 25 रूप उसमें application के pay कर दी है तो 25 रूपे application कर रहोंगे तो उसमें बता रख़ए B ने allotment के 30 रूपे pay कर दी है तो allotment 30 की रही है C ने 25 application 30 allotment second call first call 20 रूपे की होगी so second call का balance निकाल लो यो कह 50 75 तो second call 25 की रही होगी अब हमारे पास यह देखते है Mr. A ने 300 200 shares पे सिर्फ क्या पे कर रहा है application money का payment कर रहा है which means that इसकी area's allotment first call second call की बनी B ने जो 300 shares hold करते हैं he paid application and allotment तो first call and second call इसने pay नहीं कर रहा मतलब perfect C ने 400 shares पे सिर्फ second call नहीं पे करी है बहुत बढ़िया और इन सारी shares को एक साथ company ने 4 फीट कर लिया है second call के बाद 4 फीटेट shares को रीशू कर देगे 95 रूपीज पर share पे तो टेंशन वजी बात अब है नहीं उसमें तो आपको entry pass करनी है सिर्फ किसी इसकी 4 feature की क्योंकि देखो यहां पर ऊपर कोई shares ही नहीं दे रखें जिससे हम multiply करें क्या दे रखें हैं shares हमें नहीं दे रखें तो आपकी एक सबसे पहली basic entry हो देगी 4 feature कर लेगी that is share capital account debit 2 अब सिर्फ यह कहानी जो है वो सिर्फ 4 feature की कहानी है अब देखो मैंने क्या calls in areas का account open कर रहा है नहीं का रखा है है ना मैंने call centers का account open नहीं का रखा है तो अब मेरेको दूसरा वाला section जो था ना बिना call centers in areas का account open करें वाला वो वाली entry पास करनी बढ़ेंगी तो उसमें name आएगा जो जो उसने payment नहीं का रखा जैसे allotment का first call का second call का तो two share allotment account, two share first call, two share second call, two share four feature account, simple क्योंकि areas का account मैंने open नहीं कर रहा है वरना हम पीछे से करते आते हुआ या application allotment तो आइरेस का account खोलता तो यहां close होता जब खोलें तो close करेंगे नहीं तो यहां पर आपके name लिखने पढ़ेंगे जो जो पेमेंट नहीं हुआ तो total shares हमारे पास हैं कितने जो फोर वी चक लिया हैं, चार तीन साथ आट नौ, 900 shares, so 900 पे fully called up है, means 100 rupees, अब देखो allotment किस ने नहीं दिये, allotment से नहीं दिये, so allotment पे 200 इंटू, allotment है 30 रुपे की, first call कौन कौन नहीं दे रहा है, first call 200 वाला भी नहीं दे रहा, 300 वाला भी न second call किस-किस ने दिये, second call A ने भी ने दिये, B ने भी ने दिये, C ने भी ने दिये, तो 4, 3, 7, 8, 9, 900 shares के second call नहीं दिये, second call 25 रुपे गी, 4 feature वो amount होता है जो पे कर चुके है, सबसे पहले हम देखेंगे, B ने क्या पे कर दा, A ने सिर्फ एप्लिकेशन दिया था, तो 200 shares पे सिर्फ हमें application मिला था 25 रुपे का, plus ये एक हो गया, B ने 300 shares पे application allotment दोनों चीज़े दे दी है, application allotment दोनों मिला के 55 रुपीज पे कर दी प्लस, C ने सिर्फ second call पे नहीं करी है, तो उसने कहां तक पे कर दिया, डाडिस कुफ्टी 75 रुपीज तक पे कर दिया, तो इसने 400 shares पे 75 रुपीज पे कर दिया, तो ये 4 feature की आपके entry पास हो चुकी है, then second हम रिशू करेंगे 95 रुपीज में, fully paid है, तो 5 रुपीज का discount जा रहा है एक तरीके से, so bank account debit, share 4 feature account debit, to share capital account, कितने रुपे, जितने shares आप 4 feet कर रहे हो, 900 shares 4 feet कर रहे हो ना, so 900 into 95, और fully paid है, जब कुछ नहीं रखा तो जितना called up होतना paid, called up भी आपका 100 कही है, तो 5 रुपीज का आपका discount हो गया, and third entry हो देगी, share 4 feature account debit to capital reserve, यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा, total of 4 feature होगा, कितने रुपे का है, तो यह होगा आपके बास, 5000 plus 16500 plus 30,000, तो 30 plus 16500 यह हो गया, 46500, 51500, total आगया, 51500, 51500 में से 4500 माइनस कर दीजाए, यह 4500 हो जाएगा, 12,42, 47000, because total हमारे 51500 होगा, उसको से हमने इतना यूज कर दिया, बाकी जो बच्चा वो हमने transfer कर दिया, तो capital deserve, it's a capital profit, and capital profit will be transferred to capital deserve, so यह थोड़ा सा different question था, main कहानी आपके इस question वो बस यह ही थी, कि जो बच्चे देखे हैं, मैंने इस question को attempt करते हैं, पूरा question, long question attempt करते हैं, application से start करते हैं, पूरी कहानी, या 15 या 16 entry pass कर जाते हैं, वो नहीं करनी है, question ने बोला, ने, question ने से बोला, pass, necessary, general entry, तो necessary वाले में, हमाई main entry amount तो पता ही नहीं कि company ने shares issue कितने का रखे हैं, तो आप main कैसे entry pass कर सकते हैं, so that's it with question number 36, short, simple, but mistake सबसे दाद होती हैं, इस वाले question, thank you for watching Freaky Commerce, अपना प्यार, अपना support देने के लिए, thank you so much, ऐसे ही वीडियोज आप लोग देखते रहे हैं, share करते रहे हैं, subscribe बटन पर क्लिक करते रहे हैं and like बटन पर ज़रूर क्लिक करेए अगर आप लोग को लगता है, कि मेरी वीडियोज आप लोग के लिए helpful हैं, especially जब exams आने बाले होते हैं उस time पर, So thank you watching Ringing Omers, ऐसे ही अपना support दिखा दे लिएगा,